बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए pure restaurant style egg chicken fried rice की Recipe लेके आया हूं और यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसे सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जो आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताए होंगे और इंशाल्लाह आज के बाद आपके जो egg Fried Rice हैं वो बहुत ही टेस्टी होने वाले हैं, उनमें फीकापन बिल्कुल नहीं होगा इंशाल्लाह। तो चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे डेढ़ कप हमने राइस लिए हैं, पुराने वाले राइस यूज़ कर रहा हूँ मैं। अब यहाँ पे क्या है बात, अक्सर लोगों के चावलों में और खीर में एक स्मेल आती है पुराने चावलों की। उसकी वजह ये होती है कि उनको अच्छे से धोया नहीं जाता। जब भी आपने पुराने राइस यूज़ करने हैं तो खुले पानी से अच्छी तरह से आपने उसको धोना है, ठीक है, इससे स्मेल दूर हो जाती है। अब यहाँ पे हमें चिकन चाहिए, तो चिकन की कटिंग थोड़ा सा मैटर करती है क्योंकि जिस स्टाइल से आपने वेजिटेबल को काटना है उसी स्टाइल से आपने चिकन को करना है। तो जूलियन स्टाइल हम कटिंग करेंगे। यहाँ पे चिकन का हाफ फिले है वो हम यूज़ कर रहे हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे बहुत अहम बात के लहसुन बहुत मैटर करता है। ये कटिंग वाला लहसुन होता है, ये आपने इसमें यूज़ नहीं करना, आपने इसको कूट कर यूज़ करना है। ऐसा क्यों? जो कॉलिनरी आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं उनको पता होगा कि जब हम लहसुन के पीसेस को फ्राई करते हैं ना, कुटे हुए को नहीं दूसरे को, तो उनका ब्राउन होने के बाद टेस्ट चेंज हो जाता है, उस टाइप का टेस्ट जो कि हमें तड़के वगैरह में मिलता है, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ठीक हो गया। तो यहाँ पे हमने पेस्ट बना लेना है लहसुन का, और ये देखें बिल्कुल आपने इसको बारीक कर लेना है और इस चिकन के ऊपर आपने अच्छी तरह से इसको मैरिनेट करके रख देना है। अगली बात और बहुत ही अहम, चावल जुड़े जुड़े क्यों होते हैं, चावल जो है वो निखरे क्यों नहीं होते, वो मैं आपको बताता हूँ क्या गलती है। इसको हम रख देते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ढेर सारा आपने खुले बर्तन में पानी लेना है, ठीक है। जितना पानी ज़्यादा होगा चावल उतने निखरे निखरे बनेंगे। ठंडे पानी में कभी राइस ऐड नहीं करते। जब बॉयल आ जाए, पानी गर्म हो जाए, कुछ मसाले जाएंगे बहुत ही कंपलसरी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, और ये है लौंग चार से पाँच, इसके बगैर राइस नहीं बनते। सिरका जाएगा वन टेबल स्पून भरकर, कुकिंग ऑयल भी वन टेबल स्पून। सिरके से क्या होता है कि चावल वाइट रहते हैं, चावल जो है वो निखरे निखरे रहते हैं। वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और इस गर्म पानी के अंदर हम इन, हम इन चावलों को ऐड करेंगे जो हमने पंद्रह मिनट पहले भिगो के रखे थे, पंद्रह बीस मिनट। हल्का सा चम्मच हिलाएंगे और अब आपने इसको मीडियम फ्लेम के ऊपर बॉयल करना है, ठीक है। ढक्कन आपने इस तरह से रखना है कि बॉयल आए तो पानी बाहर नहीं गिरे, ठीक है। तो ये देखें चावल हमारे बॉयल हो रहे हैं। और यहाँ पे क्या है, जब egg Fried Rice बनाए जाते हैं ना तो चावलों को फुली कुक किया जाता है, ठीक है, कनी नहीं छोड़ी जाती, तो आपने इसको फुली कुक करना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे एग को लेके भी एक छोटी सी बात है, तो यहाँ पे दो अंडे हैं हमारे पास, इनको हमने हल्का सा साल्ट ऐड करके अच्छे से फेंट के पका लेना है।
ये देखें बहुत आसानी से हो जाएगा। अब लो से फ्लेम पे हम ऐड करेंगे, हाई फ्लेम पे ऐड नहीं करना वरना यहीं पे टिक्की बन जाएगी जो कि हमें नहीं चाहिए। ठीक हो गया। चलें जी, कच्चे को ही हम हिलाना शुरू कर देंगे ताकि ये फूला फूला और शानदार तरीके से हमें मिल जाए। तो यहाँ पे जो गलती लोग करते हैं, लोग इसको कच्चा कच्चा रख लेते हैं। अगर आपने इसको यहाँ पे कच्चा कच्चा रखा तो ये अपनी स्मेल एंड तक नहीं जाने देगा। हमने इसको फुली कुक करना है। ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मेन Recipe शुरू होने लगी है। ठीक है, वन फोर्थ कप कुकिंग ऑयल लेंगे और ये मैरिनेटेड चिकन जिसमें लहसुन की खुशबू अंदर तक जा चुकी है, इसको हम यहाँ पे फ्राई करेंगे। यहाँ पे कौन सी अहम बात है जिस पर आपने ध्यान रखना है, गौर करना है। जब हम इसको पकाएंगे ये चिकन पानी छोड़ेगा यहाँ पे। ठीक है, इस पानी को आपने ड्राई करना है। ये लें जी, पानी ड्राई करेंगे, चिकन का फ्लेवर बहुत अच्छा निकलेगा। ये आ, हमारे पास कैरेट्स हैं, जूलियन स्टाइल हमने कटिंग की है इसकी। और ये है हमारे पास शिमला मिर्च, आधी आधी प्याली काफ़ी होंगे। एक और वेजिटेबल है वो यहाँ पे ऐड नहीं करना। एंड पे एक मैं आपको बहुत हैवी सीक्रेट बताने जा रहा हूँ, वो आपने ध्यान से देखना है, इंशाल्लाह आपको कुछ स्पेशल जानने को मिलेगा। नमक यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं वन टीस्पून, चावलों में भी नमक था तो वन टीस्पून काफ़ी होगा। हाफ टी स्पून काली मिर्च ऐड करेंगे। नो ज़ीरा, नो खुश धनिया पाउडर, नो गरम मसाला, कोई और चीज़ आपने ऐड नहीं करनी इसके अंदर। ठीक हो गया। चलें जी, अब यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे जो अभी हमने, ये देखें एक वेजिटेबल बच गई थी, वो ये मैंने पहले ऐड इसलिए नहीं की क्योंकि ये बिल्कुल फिर मिक्स हो जाती है, नरम हो जाती है, तो हमने इसको बाद में ऐड किया है। ठीक हो गया। चलें जी, अब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पे हमारे पास है ये अंडा जिसको हमने अभी बनाया था, ये भी इसमें यहीं पे ऐड कर देंगे। अब बहुत ही स्पेशल काम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, डाशी कंपनी का हमारे पास चिकन पाउडर है, बहुत शानदार फ्लेवर के साथ और बहुत ही आला किस्म का इसका टेस्ट होता है। तो ये देखें पीछे इनकी वेबसाइट भी है, वहाँ पर जाके आप इनकी डिफरेंट प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। बहुत शानदार किस्म की हर तरह की प्रोडक्ट आपको यहाँ पे मिल जाती है। ये तकरीबन हर अच्छे यूटिलिटी स्टोर पे, जनरल स्टोर पे आपको अवेलेबल होता है। परचेज़ करिए और हमें बताइए आपको ये कैसा लगा। तो यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून। ये आप सूप के अंदर, पुलाव के अंदर, बिरयानी के अंदर, चिकन कोरमा के अंदर, हर इस टाइप की चीज़ में, स्पेशल दालों के अंदर यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। चलें जी, अब हम इसकी करेंगे अच्छी तरह से मिक्सिंग। याद रखिएगा आपने वेजिटेबल्स को ओवर कुक नहीं करना, ठीक है, हल्का सा जस्ट आपने इसको सौटे करना होता है। चलें जी, अब हम क्या करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लें जी, चावल जिनको हमने बॉयल किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। और मैंने पहले बताया था चावलों को कंप्लीट ऐड करना है। अब यहाँ पे बहुत अहम बात, चावल फीके रह जाते हैं, सो हमने चावलों के ऊपर एक से डेढ़ table spoon chilli sauce add करना है। मैंने सब्जियों में ऐड नहीं किया, याद रखिएगा। सोया सॉस एक से डेढ़ टेबल स्पून ऐड कर देंगे, सिरका एक से डेढ़ टेबल स्पून ऐड कर देंगे। और यहीं पे हम इसमें एक और चीज़ ऐड करेंगे, ग्रीन अनियन ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप ऐड कर दें दो से तीन टेबल स्पून। ठीक हो गया।
एक और चीज़ है जो मैं एंड पे ऐड करूँगा, क्यों करूँगा मैं आपको बाद में बताऊँगा। चलें जी, इसकी अब हम कर देंगे थोड़ी सी मिक्सिंग। और इसी दौरान अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करेंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से मेरे नाम होता है, और अगर कर लिया है तो thank you so much. ठीक हो गया। अब हम इसको हल्का सा दम पे रख देंगे, छोटा सा दम हल्की से फ्लेम के ऊपर, तकरीबन पाँच से सात मिनट का, ठीक है। ना भी लगाएं डजेंट मैटर, लेकिन लगा दें तो टेस्ट फ्लेवर बेहतर आ जाता है। अब यहाँ पे आपने एक चीज़ ऐड करनी है, ठीक है। वो चीज़ ऐसा क्रंच लेके आएगी ना कि यकीन करें आप हैरान रह जाएंगे। और ये मेरा कह लेंगे बिल्कुल पर्सनल सा सीक्रेट है, मैं आपसे शेयर करता हूँ। यहाँ पे है हमारे पास सैलड पत्ता, ठीक है, उसकी मैंने कटिंग कर ली है। ये आपने एंड पे ऐड करना है। इसका ऐसा क्रंच आपको मुंह में आएगा ना जब आप इसकी चावलों को खाएंगे, इंशाल्लाह आपका दिल खुश हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे एंड पे ऐड करना है, ठीक है। अब सिर्फ सर्विंग के दौरान ही आपने इसको ऐड करना है, उससे पहले ऐड नहीं करना, वरना नरम हो जाएगा, क्रंच जो है वो ख़त्म हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनल की तरफ चलते हैं। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों बहुत शानदार restaurant style chicken egg fried rice recipe तैयार है। दुआ में देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जान सारी को इजाज़त दीजिए अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।